प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज हम अपनी किताब नैतिक शिक्षा का पाठ नंबर छः करेंगे। पाठ का नाम है कसरत। देखिए बेटा, ये है पाठ नंबर छः, जिसका नाम है कसरत। कसरत का अर्थ होता है बेटा व्यायाम करना या फिर वर्जिश करना। आपने अपने से बड़े लोगों को बेटा कसरत करते हुए देखा होगा, लेकिन कसरत बच्चों के लिए भी उतनी ही ज़रूरी है जितनी कि बड़ों के लिए, क्योंकि कसरत करने से हमारा शरीर तंदुरुस्त रहता है और हमारा जो दिमाग है वो शांत रहता है। बेटा, अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए और अपने आप को बीमारियों से बचा कर रखने के लिए आप सभी को सुबह उठकर थोड़ी देर कसरत करनी चाहिए। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बेटा, इस पेज में आपको कसरत करने के कुछ ढंग बताए गए हैं, जैसे कि आसन, दंड बैठे आदि। आप इस पेज पर दिखाए गए इन आसनों में से भी कुछ आसन कर सकते हैं या फिर आप अपनी तरफ से अपनी पसंद के कोई भी और आसन कर सकते हैं। जैसे कि योगा होता है बेटा, उसमें बहुत सारे आसन ऐसे होते हैं जिनसे हमारे शरीर को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इन चित्रों को ध्यान से देखिए बेटा, इन चित्रों में बालक जो आसन कर रहे हैं वो आसन ज़्यादा मुश्किल नहीं है और आप बच्चे भी इन आसनों को आसानी से कर सकते हैं। इन आसनों के अलावा बेटा आप सुबह उठकर सैर के लिए भी जा सकते हैं, क्योंकि सैर भी कसरत करने का एक बहुत अच्छा ढंग है। कसरत करने से बेटा हमारे शरीर में लचीलापन बना रहता है और हमारे शरीर में ऊर्जा का भी विकास होता है। क्योंकि जब आप पढ़ाई करके कई बार बेटा आपका दिमाग जो है थक जाता है, तो कसरत करने से आपके दिमाग को आराम मिलता है और इससे आपकी सोचने और समझने की शक्ति भी बढ़ती है। तो आज हमने इस पाठ में सीखा बेटा कि कसरत करना हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, इससे हमारा शरीर और दिमाग दोनों तंदुरुस्त रहते हैं। तो आपने आज बेटा इस पाठ का अभ्यास करना है और सभी बच्चों ने सुबह उठकर थोड़ी देर कसरत करनी है। ओके बेटा, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।